वाकई में सरकार भी इसकी तरफ ध्यान देना चाहिए ताकि पैदा होते बच्चे को ऑर्गन्स को देख के ना पहचाने बेटा है कि बेटी है। तू भी लड़का है और मैं भी लड़का हूँ, हम दोनों में प्यार कैसे हो सकती है? मेरा आत्मा लड़की की है, शरीर लड़के का है। पैदा होते ही शुरुआत हो जाते हैं हमारे साथ जो फाइटिंग, हम हैं कौन? तो जीने के लिए वही या प्रोस्टिट्यूशन, देह व्यापार या भीख। वो ऐसे बेटों से तो हम बहुत अच्छे हैं कि जो किसी लड़की के ऊपर भी।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Arth Parkash TV और मैं हूं आपके साथ राहुल तिवारी। भारत के अन्य कई राज्यों में पुरानी प्रथा जो एक बच्चे के जन्म लेने से लेकर जो लिंग की बात की जाए उसमें दो लिंग पाए जाते हैं, चाहे वो मेल हो चाहे वो फीमेल हो। इंटरसेक्सुअल जो बात है वो आजकल बहुत ही मुद्दे में उठ के काफ़ी आ रही है, उसके ऊपर कई कानून भी बनाए गए हैं। इसको लेके लोगों की धारणा या लोग कई जगहों पर ऐसा किया करते थे कि किन्नरों को बुला के अगर बच्चा दो लिंग का पाया जाता था तो उसको किन्नरों को दे दिया जाता था और उसके बाद उसका भविष्य क्या है क्या नहीं है वो उसके बारे में कोई ध्यान नहीं दिया जाता था। इसी को मद्देनज़र रखते हुए आज हमारे साथ Kajal मंगलमुखी जी हमारे साथ मौजूद है। आइए इनसे बात करते हैं कि क्या किस हद तक ये जो लोगों की पुरानी धारणाएँ हैं वो सही थी या आज जो अपडेशन है लोगों की सोच में क्या बदलाव लाना चाहिए, कहाँ तक लोगों को ये जो जैसे पहले बच्चों को दे दिया जाता था तो अब किस तरह की मेंटालिटी को चेंज करने की ज़रूरत है आज के लोगों को, आइए बात करते हैं, जानते हैं।
हाँ जी, मैं आ, सबसे पहले मैं ये बताना चाहती, मेरा नाम Kajal मंगलमुखी है। मैं मंगलमुखी Transgender वेलफेयर सोसाइटी की मैं प्रेसिडेंट हूँ और साथ में मैं अपना Transgender वेलफेयर बोर्ड की मेंबर भी हूँ। हाँ जी, उसके साथ साथ मैं अपनी एक वुमेन पावर सोसाइटी की मैं Transgender विंग भी हूँ। मैं ये कहना चाहती कि उदाहरण जो आपने बता रहे हैं, हम्म, कोई भी बच्चा हो, चाहे मेल हो या फीमेल हो या कोई भी बच्चा हो, तो पहले हम्म, उसको दे के ये पहचान लेते कि उसके ऑर्गन्स को दे के पहचानते ये लड़का है कि लड़की है, किन्नर है। बट वो बिल्कुल गलत बात है। मैं एक एग्जांपल मैंने एक बात बताना चाहती हूँ, उदाहरण। आज के तेईस साल पहले एक बच्चे ऐसे ही बच्चे हुआ था जो उसका सेम जैसी ऑर्गन्स जो है वो कंफ्यूज था। कंफ्यूज मतलब जैसे वो जाइना भी बनाता, उसके अंदर पीनस भी बनाता। तो उसके साथ में वो समझ गए कि उन्होंने तीन दिन की बच्चे पेरेंट्स ने ले आके मेरे दादी के सामने, जो मेरे दादी थी उनकी हाथ में दे के सौंप के चले गए, तीन दिन के बच्चे। फिर बाद में हमने उसको दूध, जैसे रुई में दूध पिला पिलाते बड़े किए, बड़े करने के बाद फिर बाद में हमने उसको स्कूल में भी एडमिशन दिलवाए, पढ़ाए लिखाए, लड़की बना के हमने पाले। जब भी वो बारह तेरह साल की हो गई बच्ची, तो उसमें उसको पेट दर्द होने लगे, पेट में दर्द होने लगे। तो दर्द होने लगे तो एक हमने जो नॉर्मल डॉक्टर के पास ले जाके अपना जो नॉर्मल दवाई होती पेन किलर वो वाला हमने देते गए। तो फिर दूसरी महीने ऐसे हुआ, फिर तीसरी महीने में भी ऐसे हुआ, फिर चौथी महीने में भी, ये क्या बराबर एक एक महीने होते। फिर हमने समझे कि शायद क्या पता, फिर और कोई हमें सुझाव दिए कि इसको गायनोकोलॉजिस्ट के पास ले जाना चाहिए, लेडीज़ डॉक्टर जो होते हैं। तो फिर बाद में हमने लेडीज़ डॉक्टर के पास ले गए, ले गए तो वाकई में वो लड़की निकली। तो उसका जो भी जो अनवांटेड जो ऑर्गन्स जो था उसको हमने हटवा के फिर वजाइना बनवा के लड़की बना के अपना सर्जरी करवा दिए।
क्या फ्यूचर में अगर ऐसे दो इंटरसेप्शन होते हैं तो क्या चेंज करवाया जा सकता है? अगर
हाँ जी, करवाए जाते। देखो इंसान की सेक्स यहाँ नहीं होता है, ऑर्गन्स नहीं होता है, सेक्स यहाँ होता है, सोच होता है। तो बड़े से बड़े डॉक्टर को भी समझ में आना चाहिए कि पहले पहचान ये नहीं होना चाहिए कि बेटा या बेटी या कोई भी बोल के ऑर्गन दे के नहीं पहचानना चाहिए। क्या पता बेटा बोल के बेटा बेटा बोल के तुम पालोगे, बेटी बेटी बोल के पालोगे, दस साल बाद, बारह साल बाद, तेरह साल बाद जब होगा वो मैच्योर्ड होगा, जब यौवनावस्था में आएगा, टीनेज एज होगा, क्या पता बेटा होके बेटे की तरफ ही अट्रैक्शन हो सकता है, मतलब बेटी होके बेटी की तरफ ही अट्रैक्शन हो सकती है, है ना? तब पता लगता है चौदह साल के बाद। इसके लिए वही कहते हैं जैसे वो चलो मैं अपना आगे अपना बा, बात नहीं बढ़ाना चाहती, बट जो पहले मैं ये कहना चाहती हूँ कि जब वो बच्ची को जो दे के गए थे, जो चौदह साल में जब उसको पेट में दर्द होने लगा, दर्द होने लगे तो हमने गायनोकोलॉजिस्ट को दिखाया, तो उन्होंने तो सर्जरी करवा के सब कुछ करके अपना वजाइना सेप दे दी, लड़की निकल गई वो। हमने शादी भी किए थे, तो अठारह उन्नीस साल में जब शादी भी किए तो उसके बाद उसकी एक बेटी भी पैदा हो गई। अगर वो किन्नर समझ के वो दे के गए तो किन्नर को बच्चा कहाँ से होती बताओ? तो डॉक्टर ने क्यों नहीं पहचाना कि सर्जरी हो सकता है, ये लड़की बन सकती, क्यों नहीं सोचे उस टाइम पे? इसके लिए फिर उसकी बात क्या हुआ, वो लड़की एक साल की हो गई, बच्चा भी पैदा हो गया, एक साल के बच्चा भी हो गया, तो एक साल के बाद अभी एक साल पहले वो जो उसकी डेथ भी हो गई, जिसके हमने लिए थे, शादी किए थे।
अब तक फिलहाल कितने केस आपने ऐसे देखे हैं?
बहुत सारे के देखी मैंने तो, बहुत सारे जो किन्नरों को दे दे के देख देख के चले जाते हैं, ये किन्नर है किन्नर है बोल के, उसकी सिर्फ ऑर्गन्स को देख के अपने लेके दे के चले जाते हैं, बट गलत बात है। अभी 2019 में एक Transgender बिल में ये आया हुआ है कि Transgender को कोई बाहर नहीं निकाल सकते हैं, पेरेंट्स या फैमिली, या कोई उनको हरासमेंट भी नहीं कर सकते, डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते, उसके साथ बहुत बड़ा जैसे छः महीने जे, जेल भी हो सकता है, जैसे बहुत बड़े पनिशमेंट भी है उसके लिए। बट अभी तक तो कोई सामने नहीं आ पाया कोई भी केस। बट मैं ये चाहती हूँ कि प्लीज़ कोई भी बेटा हो चाहे बेटी हो चाहे कोई भी बच्चा पैदा होते तो तुम ऑर्गन्स को देख के ना पहचानो, सिर्फ तुम उनको पालो, उनको फ्यूचर सेफ दो, उनको एजुकेटेड बनाओ, क्वालिफाइड बनाओ, अपने पास रखो। अगर कोई ऑर्गन्स में कोई चेंजेस आता है, कोई कंफ्यूज आता है तो, तो उनको आप सर्जरी करवा के, बहुत टेक्निक आगे बढ़ गया है, तो सर्जरी करवा के तुम अपना उसकी फ्यूचर शेप दो, क्या पता तुम्हारे बुढ़ापे की लाठी बन सकते हैं। क्यों अपनी सोच बदलाव क्यों नहीं ला रहे अपनी सोच में, मैं समाज में ये देख के मैं बहुत बड़ी मलाल है मुझे। वाकई में सरकार भी इसकी तरफ ध्यान देना चाहिए ताकि पैदा होते बच्चे को ऑर्गन्स को देख के ना पहचाने बेटा की बेटी है या किन्नर है बोल के। तो वो जब ये तेरह चौदह साल पंद्रह साल का जब होगा तभी पता लगता है कि ये बेटा है कि बेटी है, किसकी तरफ अट्रैक्शन है उसका और क्या चॉइस है उसका और इसकी हाव भाव कैसी है उसकी, है ना, उसकी बिहेवियर कैसी, वो सब देख के अपना डिसीजन लेना चाहिए।
अ, मैं अपने दर्शकों को बताना चाहूँगा कि हमारे साथ मंगलामुखी जी बैठे हैं, इनसे बड़ा उदाहरण मेरे हिसाब से आपके सामने मैं कहीं नहीं दे पाऊँगा। आइए इनकी बातों में ही आपको उदाहरण पेश करता हूँ। मैम, आप अपने बारे में बताइए, कहाँ से शुरुआत की, कैसे पता चला, कहाँ से हैं आप, और जैसे जैसे आप अपनी कहानी बताते जाएंगे उसका जो सिलसिला है उसका संबंध इस कड़ी के साथ कहीं ना कहीं जुड़ ही जाएगा, मुझे लगता है।
हाँ जी। अच्छा अच्छा। हाँ जी। एक्चुअली जब मैंने पैदा हुई थी तो प- लड़का ही था।
जी।
वही कह रहे ना, जो मेरा जो ऑर्गन्स जो था वो लड़के का था।
जी।
तब बड़े होते होते जब मैं सिक्स सेवन इयर्स की हो गई तब मुझे अपने आप को पहचान होने लगा कि सिक्स छः या सात साल की उम्र में जब फर्स्ट सेकंड स्टैंडर्ड पढ़ रही थी, जब उस टाइम पे ये एक लड़की मेरे सामने छोटी सी बच्ची जो मेरी उम्र की, वो भी नेकेड होती है, न्यूड होती है, मतलब नहाने के टाइम पे, खेलने के टाइम पे मैं भी न्यूड था उस टाइम पे।
हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी।
तभी मैं समझती कि उसकी भी बाल है, मेरे भी बाल तब भगवान के लिए छोड़े थे, बालाजी के लिए, हाथ पैर सब कुछ है, बट वो ऑर्गन्स जो है वो मुझे क्यों नहीं, मेरे को क्यों चेंजेस है, प्लस पॉइंट है उस पर।
हम्म।
उस टाइम पे मेरे दिल और दिमाग में एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क खड़ी हो गई। तो उसके बाद फिर बढ़ते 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 जब बारह तेरह साल की होती, फिर एक मेरा जो मैं जिसको चाहती थी एक अपना, हम मेरे मेरे प्यार करता है वो लड़का, मैं भी प्यार करती बोल के अपने आप को अपना मैं प्यार करने लगी थी उससे। तो वो लड़का मुझे पूछता है जब भी एक लव लेटर लिखता है तो, तो मैं वो लव लेटर छीन के मैं पढ़ लेती हूँ, उसमें एक लड़की का नाम था, तो लड़की का नाम था तो, तो मैं वो पढ़ के मैं बोलती कि इसमें लड़की का नाम है किसी की, मेरे नाम क्यों नहीं है, मैं तुम्हें प्यार करती, तुम मुझे प्यार करते, बचपन से तुम मुझे जानते हो।
जी।
तो वो असस के जब भी मुझे बताने लगा, बोले तू भी लड़का है और मैं भी लड़का हूँ, हम दोनों में प्यार कैसी हो सकती है।
तो वो जो आपके दिमाग में क्वेश्चन मार्क आया था उसका जवाब आपको कब मिला?
उसका जवाब मिल ही रही है।
मिल ही रहे हैं। जब भी मैं बचपन में वही बोलते तो मेरे पापा हो या मेरे भाई लोग हो या सोसाइटी के लोग हो, क्या समझ गए थे मेरा जो ऑर्गन्स को देख के वो लड़का है, लड़का है, लड़का है, बट किसी को क्या पता है कि मैं लड़की हूँ, गलत शरीर में मैं पैदा हुई हूँ, मेरा आत्मा लड़की की है, शरीर लड़के का है, है ना, ये ये हाल है।
जी। जी। जी।
फिर उसके बाद होते होते अपना बचपना भी गुजर गए, सब हो गए, अपने दूर होते गए। देखो अगर तुम 1995, 1985, 1975 की बात अगर आप भी बा, तुम इस बात को भी अगर कंपेयर किए तो बहुत डिफरेंट था हमारे लिए, बहुत एक्सेप्टेंस नहीं था उस टाइम पे।
नहीं नहीं, बहुत आ, मैं एक बात जानना चाहूँगा, एक दौर आता है, एक दौर आता है 16 से 30 के बीच का, वो दौर कैसा रहा?
हम्म। हम्म, हम्म। हाँ जी, हाँ जी, वो दौर वही तो बोलते हैं ना, वो दौर तो बहुत ही मुश्किल, बहुत ही मुश्किल, मतलब इसी ये हम्म।
कुछ एक ऐसी चीज़ जो दिमाग पर अभी तक घर करके गई हो।
हम्म। अभी तक क्या अभी भी है, अभी भी है, जो बचपन से लेके पैदा होते ही शुरुआत हो जाते हैं हमारे साथ जो फाइटिंग, हम हैं कौन, हमारा अपने अस्तित्व की पहचान के लिए तो निकल जाते हम घर छोड़ के, तो जीने के लिए वही या प्रोस्टिट्यूशन, देह व्यापार या भीख या नाचना गाना, ये तीन रास्ता छोड़े तो और कोई रास्ता नहीं जीने के लिए।
जी। जी।
ताकि अभी भी, अभी भले बहुत न, आ, कहते तुम्हारे तो अभी नौकरी मिल रही है, वो मिल रही है, ये मिल रही है, ये सब सिर्फ फाइल में बंद पड़ा है, फाइल में बंद है, अभी कोई इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो पाई है। कहते ना, बोले अगर तुमने इक्वालिटी अगर तुम दे रहे हो, इक्वालिटी अगर दे, दे रहे हो तो, तो तुम मेन स्ट्रीम्स में भी लाओ, जल्दी से जल्दी लाना चाहिए।
जी।
ऐसे क्यों है जो पढ़े लिखे जो बच्चे, जो Transgender बच्चे मजबूर हो रहे हैं कि नाचने गाने के लिए, तो वो आईएएस ऑफिसर क्यों नहीं बनते, आईपीएस क्यों नहीं बन पा रहे हो, बताइए। और या आर्मी में या नेवी में या एस्ट्रोनॉट हो या लॉयर हो या डॉक्टर हो या स्पोर्ट्स में हो, खेल में हो, तो क्यों नहीं है? सिर्फ वहाँ मेल और फीमेल ही है। मैं तो
अब तक हमने देखा कि इकतीस के दौर तक की बात हुई, उसके बाद आपने किस तरह से खुद को स्टैंड किया। आज एक आप नामी नाम है आपका, समाज में नाम है, प्रतिष्ठा है, उस प्रतिष्ठा को कायम करने के लिए किस तरह की स्ट्रगल हुआ?
हाँ जी, हाँ। देखिए वही बात है, जो बच वही प्रोस्टिट्यूशन की बात, फिर बैगिंग बैगिंग की बात, पच्चीस टू थाउजेंड नाइनटीन नाइन्टी फाइव में मैं चंडीगढ़ आई, तो उसके बाद फिर अपने दिमाग में ये आया कि मैं बोले हमारे जीने के लिए, ये किन्नर को जीने के लिए सिर्फ तीन ही रास्ता है, ये तीन रास्ता हट के मैं हम भले शरीर से किन्नर है, चलो मानती हूँ, ताकि लोगों ने नाम दिया है किन्नर, तो तो शरीर से किन्नर है, दिल और दिमाग तो नॉर्मल ही है।
जी।
हम आम जैसी एक बेटा और बेटी से तो हम, हम परफेक्ट है। देखो एक बेटा अगर ये कहता है कि आजकल बेटे भी एक बात कहती हूँ तो इतनी प्यार करते, इतने सब कुछ देते हैं, तो बेटा बेटा निकलता है। हम उन लोगों से तो बहुत अच्छे, उन ऐसे बेटों से तो हम बहुत अच्छे हैं कि जो किसी लड़की के ऊपर भी तुम चढ़ जाते हैं। जैसे एक बात कह रही, जैसे रेपिस्ट को भी अपना लेते हैं, रेप करके आता है उसको भी अपना लेते हैं, एक्सेप्ट कर लेते हैं, या मर्डर भी करके आता है उसको भी एक्सेप्ट कर लेते हैं, या कोई अपंग बच्चा भी होता है उसको भी ज़िंदगी भर सेवा करते हैं माँ बाप। आप समझ में आना चाहिए वैसे पेरेंट्स को जो हमारे जैसे बच्चों के साथ जो भेदभाव करते हैं, एक्सेप्ट नहीं करते हैं, है ना। आप पता लगना चाहिए तुम्हारा बुढ़ापा है ना, सुखना कटना हो तो हमारे जैसे बच्चों को तुम एक्सेप्ट करो, तुम फिर आने वाले दिनों में तुम वृद्धाश्रम में नहीं जा पाओगे, वरना तो वृद्धाश्रम जाना पड़ेगा इन लोगों को।
हमने आपके बारे में एक चीज़ और मैम सुनी है कि आपने अपने आप को एक स्टैंड करने के बाद अपनी फैमिली को भी काफ़ी सपोर्ट किया, उसके साथ कई और लोगों को सपोर्ट किया है जिन्हें समाज ने ठुकरा दिया था, उनके लिए आप एक आदर्श बने हैं, उनको साथ लेके चल रहे हैं, तो उनके बारे में क्या?
नहीं, वो बातें आदर्श तो बनी हूँ, मगर उनका भी इसमें मेहनत है, उनका भी स्ट्रगल है, वो भी स्ट्रगल करके आए हैं, उनकी भी अपनी लाइफ में बहुत सारा स्ट्रगल है। एक तो वो लोग मेरे लतिका बहन है, ये जो मेरे चेला हैं, जो ओशन सरकार जो है, ये लतिका जो बहन जो है, ये अम्बाला कैंट से अपनी इलेक्शन लड़ी हैं, बड़ा
आपको लतिका जी, हाँ, त-, लतिका जी के बारे में बता दें कि अनिल विज जी के अगेंस्ट खड़े होके इन्होंने अम्बाला से इलेक्शन लड़ा था और ये बहुत बड़ी बात है। जिस तरह का आम पब्लिक है समाज में कहीं ना कहीं ठुकराती चली जा रही है, है अब कहीं ना कहीं उनको अकल आने की जो बात है वो मैम ने हमें सीधा बताया है कि किस तरह से उन्हें फ़र्क बिल्कुल नहीं करना चाहिए और किस तरह से कि बच्चे लात मार देते हैं, वृद्धाश्रम में ले जाते हैं, माँ बाप को वहाँ पटक आते हैं। ऐसे बड़ी बहनें भाई ये लोग मिलके माँ बाप के साथ साथ आज दूसरे अपने जैसे सबके लिए एक आदर्श बने हुए हैं। कैमरा पर्सन दीपक के साथ मैं राहुल तिवारी।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।